नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। आज हम बहुत ही healthy ice cream बनाएंगे, वो भी बिना दूध, cream, condensed milk या शक्कर के, जिसे आप बार-बार खाएंगे और बार-बार बनाना चाहेंगे। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर से दबाएं। तो चलिए बनाते हैं हमारी बनाना चॉकलेट icecream. ये देखिए, हमने 100 ग्राम हमने चॉकलेट ली है। हम यहाँ milk चॉकलेट का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहे तो डार्क चॉकलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी कंपनी का कर सकते हैं। इस तरह से हम इस चॉकलेट को काट लेंगे, चॉप कर लेंगे बारीक बारीक एकदम, ताकि ये बहुत आसानी से मेल्ट हो जाए। इस तरह से देखिए हम चॉप कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा चॉकलेट चॉप हो चुका है। अब चलिए, अब इसको हम एक बड़े बोल में इसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं, डाल देते हैं उसमें हम। और देखिए गैस पे हमने पहले से ही एक टोप में पानी रखा था गर्म होने के लिए, पानी गर्म हो चुका है। अब ये हमारा चॉकलेट वाला बोल भी उसके ऊपर रख देंगे। डबल बॉयलर के मेथड से हम इसको मेल्ट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से स्पैचुला से हिलाते हुए हम इसको मेल्ट कर लेंगे। देखिए बहुत आसानी से मेल्ट हो गया है, बहुत ही सिल्की लग रहा है देखिए। तो ये देख, चलिए अब इसको हम गैस से नीचे उतार लिया हमने चॉकलेट को। ये देखिए इस तरह से। अब इसको हम एक पेपर ग्लास में डालेंगे चॉकलेट को। आप छोटा या बड़ा कोई भी ग्लास ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने छोटा ग्लास का इस्तेमाल किया है। उसको अब इस तरह से हम हिलाते हुए, गोल घुमाते हुए चॉकलेट को पूरा स्प्रेड कर लेंगे ग्लास में। तो ये देखिए हमारा स्प्रेड हो चुका है। इसी तरह हम बाकी ग्लास में भी चॉकलेट डाल के स्प्रेड कर लेंगे और उसको चारों तरफ से लगा लेंगे इस तरह से। और इसको फ्रीज़र में फिर हम 5 मिनट के लिए रख देंगे सूखने के लिए। तो ये देखिए ये हमारा अच्छे से लग चुका है। अब ये देखिए हमने 3 केला लिया है, ये एकदम अच्छे से पक चुका है केला। उसको हम छील लेंगे, क्योंकि हमारे icecream में हम केले का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये देखिए हमने केले को छील लिया है। अब इसको हम काट लेंगे, इस तरह से हम पीसेस कर लेंगे उसके हम। फ्रेंड्स ये icecream बहुत ही टेस्टी और बहुत ही healthy होती है, तो आप इसे ज़रूर बनाएं। इस तरह से अब इसको हम मिक्सर जार में डाल लेंगे हमें हमारे कटे हुए केले को। अब इसमें हम दूध डालेंगे। हमने 3 टीस्पून दूध लिया है, जितना केला उतना ही चम्मच हमने इसमें दूध डाला है टीस्पून, और उतना ही टीस्पून हमने हनी डाला है, यानी कि 3 टीस्पून हमने इसमें हनी डाला है। इसमें हमने शक्कर का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है, बहुत ही healthy हमने icecream को बनाया है। तो अब इसको हम बंद कर देंगे। अब इसको हम ग्राइंड करेंगे हम। तो ये देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। चलिए अब इसको हम खोल के देखते हैं, चेक कर लेते हैं कि बराबर हुआ कि नहीं हुआ।
तो ये देखिए, वाह, बहुत अच्छे से ग्राइंड हो चुका है, बहुत ही स्मूथ इसका पेस्ट बन के आया है, एकदम कुल्फ़ी का जैसा इसका कलर आया है। देखिए अब ये जो ग्लास फ्रीज़र में हमने रखी थी वो भी सूख गई है। अब इसमें जो हमने केले का पेस्ट बनाया है वो इस ग्लास में डाल देंगे हम और इस ग्लास को भर देंगे हम। तो आप इसमें बड़ी पेपर ग्लास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हम चारों ग्लासों को भर देंगे, हम अच्छे से भर देंगे। अब इसको हम टैप कर देंगे ताकि ऊपर से स्मूथ हो जाए। इस तरह से हम इसको हिला देंगे, टैप कर लेंगे। तो ये देखिए ऊपर से एकदम स्मूथ हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे icecream स्टिक। ये हमने थोड़ी सी काट ली थी क्योंकि ये icecream स्टिक थोड़ी बड़ी थी, हमारी जो पेपर ग्लास है वो थोड़ी छोटी है, इसके लिए हमने थोड़ी सी काट ली थी। अब इसको हम सेंटर में डाल देंगे। अगर आप बड़ी ग्लास का इस्तेमाल करते हो तो आपको काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से सेंटर में डाल दिया। अब इसको हम फ्रीज़र में इसी तरह रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए सेट होने के लिए। तो ये देखिए हमारे चार घंटे हो चुके हैं, हमने निकाला है। देखिए बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। अब चलिए इसको हम निकालते हैं। इसको ग्लास को इस तरह से फाड़ के हमें निकालना है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से सेट हो गया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है हमारा icecream. तो इसी तरह से बाकी सभी ग्लासों को हम इसी तरह से फाड़ के हम इसको icecream को निकालेंगे। बहुत आसानी से ही निकल जाता है। तो ये देखिए हमारी icecream बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी और प्यारी लग रही है। तो ये देखिए हमारा बनाना चॉकलेट icecream बनकर बिल्कुल तैयार है, जो healthy होने के साथ-साथ बहुत ही टेस्टी और यमी भी है और ये बच्चों को और बड़ों को सभी को बहुत ही पसंद आएगी। तो आप इसे ज़रूर बनाएं और इन्जॉय करें। तो चलिए अब जल्द ही मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।